सियम नितीज कुमार ने बिहार के विकास के लिए खास मांग की है वे प्रिनेटन को बढ़ावा देकर राजी को नई दिशा देना चाहते हैं अब उनकी नजर सिता मड़ी जिले के पुनोरा धाम पर है जो माता सिता की जन्मस्थली के रूप में प्रसिद्ध है सिता मड़ी जिले का पुनोरा धाम माता सिता के जन्मस्थान के रूप में पूरे देश में प्रसिद्ध है यह स्थान माता सिता के बक्तों के लिए विसेश महत्रो रखता है लेकिन या के मंदिर और अन्य सुविदाय समय के अनुसार विक्सित नहीं हो पाई है इस कारण से कई भक्त एक्षा होते हुए भी माता सीता के जर्मस्थान के दर्शन नहीं कर पाते मुक्यमंतरी नितीश कुमार ने इस दिशा में बड़ा कदम उठाते हुए पीएम मोधी को एक पत्र लिखा है इस पत्र में उन्होंने प्रदान मंतरी मोधी को अयोध्या में भगवान राम के भव मंदिर के निर्मान के लिए बढ़ाई दी है और साथ ही सीता मड़ी के पुनौरा धाम को भी विसेश रूप से विक्सित करने की बात कही है सीम नितीस कुमार ने पीएम मोधी से अनुरोध किया है कि अयोध्या से सीता मड़ी के बीच राम जान की मार्ग का निर्मान जल्द पूरा कराया जाए साथ ही उन्होंने पुनौरा धाम को वंदे भारत ट्रिन से जोड़ने की मांग भी की है इस कदम से ना केवल भक्तों को माता सीता के जन्म स्थान तक पहुचने में आसानी होगी बलकि प्रेयर्टन को भी बड़ा बढ़ावा मिलेगा इससे स्थानिये व्यापारियों को नए अवसर मिलेंगे और राज की अर्थवेवस्था को भी फायदा होगा पुनौडा धाम एक प्रमुक धार्मिक स्थल के रूप में उबढ़ेगा जिससे बिहार को अंतराश्टी स्थर पर प्रेयर्टन का हब बनने में मदद मिलेगी सरक और रेल मार्ग से पुनौडा धाम को जोडने के बाद यहाँ पर भक्तों की संख्या में भारी विरिद्धी होगी भक्त माता सीता के बच्पन से जुरी कहानियों को जान सकेंगे और धार्मिक प्रेयर्टन को भी बढ़ावा मिलेगा नितीश कुमार का यह कदम सीता मड़ी और पुरे बिहार को एक नई पहचान दिलाने की ओर बढ़ रहा है नितीश कुमार की यह योजना ना केवल बिहार के लिए बलकि पुरे देश के लिए एक महतपुर्ण कदम साबित हो सकती है अगर राम जान की मार्ग और वंदे बारट ट्रेन से पुनोरा धाम को जोड़ा जाता है तो यह स्थल धार्मिक प्रेर्टन का प्रमुक्त के इंदर बन सकता है इससे ना केवल भब्दों को माता सीटा के दर्सन का आउसर मिलेगा बलकि बिहार के विकास में भी बड़ा योगदान होगा